चार बज के बीस मिनट में दिन होता है हमारा शुरू और हम निकल पड़े घर से माता जी के दर्शन करने के लिए। और रास्ते पर ही ना मैंने मेरी भतीजी को भी साथ में ले लिया। पहुँच गए हम अंबाजी माता जी के मंदिर में पहुँचे, अच्छे से दर्शन भी किए और यहाँ पर आए और जयकारा ना लगाए माता जी का, ऐसा तो हो ही नहीं सकता। फिर जैसे ही मंदिर से निकल रहे थे तो हमने गरबा भी किया। उसके बाद भूख लगी थी तो हमने वहाँ के ही ट्रस्ट में खाना खाया जो बहुत ही स्वादिष्ट था। और खाना खाने के बाद हमने सोचा वहाँ की थोड़ी ना मार्केट देख लेते हैं। यहाँ पर ना सिलबट्टा वगैरह बहुत अच्छा मिलता है तो मैंने तो ले लिया फटाफट से। और यहाँ तक आए तो गब्बर चढ़ना तो बनता है। तो सबसे पहले ना हमने क्या किया, छाछ पी ली क्योंकि बहुत ज़्यादा गर्मी थी। उसके बाद देखो गब्बर पे एक चढ़ाई भी होती है, आप चढ़कर भी जा सकते हो और उड़न खटोला में। तो हम तो उड़न खटोला में गए। ऊपर से इतना बढ़िया दिख रहा था, इतना अच्छा था। तो फटाफट से मंदिर पहुँच गए। ऊपर भी एक मंदिर है, फूल वूल लिए, अच्छे से दर्शन किए और उसके बाद फिर से ही हम उड़न खटोला में बैठकर ही आ गए। इतना अच्छा दिख रहा था। और अंबाजी से थोड़ा ही आगे जाते हैं तो एक Koteshwar करके महादेव जी का मंदिर है, वो इतना खूबसूरत है और ख़ास करके यहाँ पर लोग ये कुंड में स्नान करने को आते हैं। तो सबसे पहले ना हमने ये बहुत सारी मस्ती की, कुंड में स्नान किया और ये जो पानी है हमने चढ़ाया भी। देखो इस तरह से कुंड के नीचे लेटा जाता है और इस तरह से हमने पानी भी चढ़ाया। उसके बाद खूब सारी मस्ती की, देखो कितना मज़ा आ रहा है। अब यहाँ पर ना एक मंदिर है, देखो किस तरह से एक गुफा की तरह, पहले आप इस तरह से अंदर जाओ, उसके बाद ना सीढ़ियाँ है, देखो इस तरह से सीढ़ियाँ नीचे उतर कर और एक छोटा सा अंदर मंदिर है। तो आपको यहाँ पर ज़रूर जाना चाहिए, ये बहुत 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 ही अच्छा है। और उसके बाद हम ये मेन मंदिर में गए, इधर भी हमने खूब अच्छे से दर्शन किए। तो कुछ इस तरह से हमने ये दिन पूरा किया, हमको तो बहुत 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 मज़ा आया। तो आप भी ये जगहों पे जाइएगा और मुझे कमेंट्स बताना कि आपको ये छोटा सा ब्लॉग कैसा लगा।